नमस्कार, आप bihar InShots देख रहे हैं। मैं हूं परमवीर सिंह। इस वक्त बड़ी खबर आ रही है, बिहार का कोरोना अपडेट सामने आ गया है। पिछले पाँच तारीख को, पाँच जनवरी को बिहार में टोटल तेईस सौ उनासी कोरोना के केस मिले हैं। जी हाँ, बिहार में बहुत ही तेजी से कोरोना फैल रहा है, अब बच के रहना जरूरी हो गया है। वहीं राजधानी पटना की बात करें तो राजधानी पटना में चौदह सौ से भी अधिक केस मिले हैं। तो इस वक्त की बड़ी खबर, बिहार में कोरोना बहुत ही तेजी से बढ़ रहा है। पाँच जनवरी का अपडेट सामने आ गया है। पाँच जनवरी को पूरे बिहार में तेईस सौ से अधिक केस मिले हैं। वहीं अगर हम बात करें राजधानी पटना की, तो राजधानी पटना में अकेले ही चौदह सौ सात कोरोना के नए मरीज मिले हैं। इसके साथ ही बिहार में पाँच हजार से अधिक कोरोना के एक्टिव केस हो गए हैं। वहीं मृत्यु की बात करें तो दो लोगों की अभी तक मौत भी हो चुकी है। तो कोरोना से अब बचकर रहना जरूरी हो गया है। तो चलिए आपको बता देते हैं कि किस जिले में कितने कोरोना के नए मरीज मिले हैं। पाँच जनवरी का यह रिपोर्ट है। अररिया में उन्नीस केस मिले हैं, अरवल में दस, औरंगाबाद में तेरह, बांका में बारह, बेगूसराय में इकहत्तर, भागलपुर में सत्ताईस, भोजपुर में चौबीस, बक्सर में आठ, दरभंगा में चौबीस, ईस्ट चंपारण में बारह, गया में एक सौ सतहत्तर, गोपालगंज में चार, जमुई में आठ, जहानाबाद में तेईस, कैमूर में तीन, कटिहार में उन्नीस, खगड़िया में दो, किशनगंज में सत्ताईस, लखीसराय में इक्कीस, मधेपुरा में तीन, मधुबनी में छत्तीस, मुंगेर में बीस, मुजफ्फरपुर में एक सौ सैंतीस, नालंदा में पच्चीस, नवादा में दस, पटना में चौदह सौ सात, पूर्णिया में पंद्रह, रोहतास में पंद्रह, सहरसा में पंद्रह, समस्तीपुर में इकतीस, सारण में बावन केस मिले हैं, शेखपुरा में आठ, शिवहर में एक भी केस नहीं मिले हैं। वहीं सीतामढ़ी में दस, सिवान में नौ, सुपौल में चार, वैशाली में पैंतीस, वेस्ट चंपारण में अठारह और दूसरे राज्य के रहने वाले पच्चीस। टोटल तेईस सौ उनासी केस पाँच जनवरी को बिहार में मिला है और राजधानी पटना सबसे ऊपर है। राजधानी पटना में पाँच जनवरी को चौदह सौ से अधिक कोरोना के नए केस मिले हैं। तो अब सावधान रहने की ज़रूरत है। आज से नया नया गाइडलाइन भी लागू हो गया है, तो रात को नौ बजे से पूरे बिहार में नाइट कर्फ्यू भी लगेगा। लेकिन लगातार बढ़ रहा कोरोना का यह मामला कहीं ना कहीं चिंता का विषय है, तो सावधान रहने की ज़रूरत है। बहरहाल अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें। कोविड से सेफ रहने के लिए हाथ धोते रहें, दो गज की दूरी का उपयोग करें, मास्क का प्रयोग करें। धन्यवाद।